Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट वर्कशीट नंबर 10 जो कि कक्षा छठी के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है हिंदी विषय से। और आज इसमें हम एक अपठित गद्यांश को पढ़ेंगे, समझेंगे और फिर उस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास करेंगे। तो देखिए बच्चों, अभी से ही आपको इस तरीके के प्रश्नों को करने की आदत डाल लेनी चाहिए। यानी ये एक ऐसा गद्यांश है जो आपकी किताब में नहीं है, बल्कि कहीं से भी लिया गया है। और फिर उसको पढ़ के समझिए और उस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास कीजिए। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। सुनिधि पहाड़ों पर घूमने गई। वहाँ उसने देखा कि एक बहुत बड़े पेड़ पर अखरोट लगे हुए हैं। सुनिधि ने पहली बार अखरोट का पेड़ देखा था। पेड़ के पास कद्दू की बेल थी। कद्दू यानी जिसको हम सीताफल भी कहते हैं। उस पर बड़े बड़े कद्दू लगे थे। सुनिधि को अखरोट भी पसंद थे और कद्दू भी। सुनिधि सोचने लगी, इतने बड़े पेड़ पर छोटे छोटे अखरोट और इतनी छोटी सी बेल पर बड़े बड़े कद्दू, ऐसा क्यों? बड़े पेड़ पर बड़े कद्दू होने चाहिए और छोटी बेल पर छोटे अखरोट होने चाहिए। वह पेड़ के नीचे बैठी बैठी यही सोच रही थी कि तभी उसके सिर पर छोटा सा अखरोट आकर गिरा। उसने तुरंत कहा, पेड़ पर तो अखरोट ही ठीक हैं, अगर कहीं कद्दू होता तो मेरा क्या होता? तो देखिए, इस कहानी को, इस गद्यांश को एक चित्र के माध्यम से भी दर्शाया गया और आपने सुना और समझा कि आखिर वो क्या सोच रही थी। वो सोच रही थी कि भाई भाई छोटे अखरोट तो छोटे बेल पर लगने चाहिए और बड़े बड़े कद्दू बड़े बड़े पेड़ पर लगने चाहिए। लेकिन जब उसके सर पर वो अखरोट आके लगा ना, तब उसको शायद अक्ल आई कि नहीं, जो अखरोट है यानी जो जहाँ पर है वो वहीं ठीक है, यानी छोटे अखरोट बड़े पेड़ पर ही ठीक है। अगर कहीं उसकी जगह कद्दू, जैसा वो सोच रही थी कि कद्दू लगे होते और कद्दू उसके सर पर गिरा होता ना, तो शायद उसके सर पर बहुत चोट आती। तो ये था अपठित गद्यांश। चलिए अब हम इसी पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास करेंगे।
तो प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर सही विकल्प पर सही का निशान लगाकर दीजिए। यानी आपको एक प्रश्न के तीन तीन उत्तर दे रखे हैं, उसमें जो सही विकल्प हो उस पर सही का निशान लगाएँ, टिक मार्क लगाएँ और उत्तर देने का प्रयास करें। पहला प्रश्न है कि सुनिधि कहाँ घूमने गई थी? पहाड़ों पर, विदेश में या दोनों जगह? कहाँ घूमने गई थी? तो इसका सही उत्तर है, बताइए, क, पहाड़ों पर। फिर दूसरा प्रश्न है कि सुनिधि ने पहली बार क्या देखा? अखरोट का पेड़, काजू या फिर दोनों? सही उत्तर है क, अखरोट का पेड़ उसने पहली बार देखा था। तीसरा प्रश्न, सुनिधि को क्या देखकर हैरानी थी? छोटे अखरोट, बड़े कद्दू या फिर दोनों? बताइए क्या देखकर उसको हैरानी हुई? तो इसका उत्तर है दोनों। फिर चौथा प्रश्न है कि सुनिधि के सर पर क्या आकर गिरा? कद्दू, अखरोट या फिर दोनों? सही उत्तर है क, कद्दू। कद्दू उसके सर पर गिरा था? नहीं, ये उत्तर गलत है, मैं यही जानना चाह रहा था। उसके सर पर क्या आकर गिरा बताइए? उसके सर पर आकर गिरा अखरोट। देखा, इसलिए कहा था कि ध्यान से सुनना। अब पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न है कि अखरोट सिर पर गिरने के बाद सुनिधि ने क्या कहा? लिखिए। सुनिधि ने कहा, पेड़ पर तो अखरोट ही ठीक हैं, अगर कहीं कद्दू होता तो मेरा क्या होता? तो ये सब सुनिधि ने कहा था अखरोट सर पर गिरने के बाद। अब आपके लिए एक क्रियाकलाप है। सुनिधि की तरह ही आप अपनी इसी प्रकार की घटना याद करके लिखिए और अपने शिक्षक से चर्चा कीजिए। यानी कुछ इसी तरीके की घटना अगर आपके साथ हुई है तो आप उसको लिखिए। देखिए, मैं यहाँ पर अपना एक सुझाव बता रहा हूँ, आप उसको देख के लिख सकते हैं या अपने विचार भी इसमें लिख सकते हैं जो आपके साथ घटना बीती हो। तो चलिए देखते हैं इसका उत्तर। तो देखिए, जैसे एक बार मैं कहीं जा रहा था, रास्ते में मेरा पैर, यहाँ पे पैर आएगा, मेरा पैर एक छोटे से पत्थर से टकराया। तो मैंने देखा, अरे यह तो छोटा सा पत्थर है, इससे मेरे पैर को कुछ भी नहीं होगा। परंतु जैसे ही मैं थोड़ा सा आगे गया तो चलते चलते मेरा पैर एक बड़े पत्थर से टकराने वाला था, लेकिन मैंने देख लिया। तो फिर सोचा कि मेरा पैर मेरा पैर उस छोटे से पत्थर से टकराया वही ठीक था, अगर कहीं इस बड़े पत्थर से टकरा जाता तो मुझे बहुत चोट लगती। तो इस तरीके की घटना अगर आपके साथ भी कोई हुई हो तो आप उसको भी लिख सकते हैं और इस प्रश्न को करने का प्रयास कर सकते हैं।
तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है ना, तो इस वीडियो और चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जल्दी से जल्दी इस चैनल को 50 के यानी 50,000 तक पहुंचा दीजिए। लेकिन याद रखिएगा, घर से बाहर निकलते समय कोरोना से सुरक्षित रहने के लिए मास्क जरूर लगाएं और जब भी आपकी बारी आए इसका टीकाकरण जरूर कराएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है और उसके बाद स्कूल भी तो जाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।